नमस्कार, निर्माण IAS के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम The Hindu में प्रकाशित दो लेखों पर चर्चा करेंगे, जिसमें पहला लेख है उड़ीसा स्ट्राइड्स इन न्यूट्रिशन और दूसरा लेख है the mother of non issues on maternity entitlements. तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला लेख, उड़ीसा स्ट्राइड्स इन न्यूट्रिशन। हम आपको बता दें, इस लेख के अंतर्गत पोषण स्तर में उड़ीसा के उल्लेखनीय परिवर्तन के बारे में बात की गई है और आप इसे उत्तर लेखन में केस स्टडी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए देखते हैं ये विषय चर्चा में क्यों रहा है। उड़ीसा, जो कि एम्पावर्ड एक्शन ग्रुप स्टेट्स में से एक है, यह भारत के आठ सामाजिक आर्थिक रूप से पिछड़े जिलों में शामिल है। पिछले दो दशकों में स्वास्थ्य और पोषण परिणामों में उल्लेखनीय रूप से सकारात्मक परिवर्तन इसमें देखे गए हैं। राज्य की शिशु मृत्यु दर में काफी गिरावट आई है। इसकी पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों की मृत्यु दर राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण चार में राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण तीन की तुलना में लगभग आधी हुई है। इसमें पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों में स्टंटिंग में गिरावट देखी गई है। साथ ही राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण तीन के बाद से बच्चों और गर्भवती महिलाओं में एनीमिया में भी कमी देखी गई है। प्रसव पूर्व देखभाल और संस्थागत प्रसव में अच्छा सुधार हुआ है। ये सभी परिवर्तन वित्त पोषण, नीति समर्थन, मजबूत नेतृत्व और सेवाओं के वितरण में नवाचारों के साथ संभव हो पाए हैं। आइए अब जानते हैं कि पोषण की भूमिका आखिर इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। पोषण स्वास्थ्य को एक मजबूत आधार प्रदान करता है और समृद्धि तथा विकास का एक अभिन्न अंग भी है। स्तनपान के समय पर पोषण संबंधी पहल करना, आयु उपयुक्त पूरक आहार प्रदान करना, विटामिन ए की पूरकता और पूर्ण टीकाकरण बच्चों में पोषण परिणामों में सुधार करने में प्रभावी रहा है। उड़ीसा ने कुपोषण को कम करने में अन्य राज्यों के सशक्त कार्रवाई समूह यानी एम्पावर्ड एक्शन ग्रुप स्टेट्स की तुलना में बेहतर प्रदर्शन किया है और अपने पोषण कार्य योजनाओं के तहत स्वास्थ्य और पोषण तथा वॉश यानी कि वाटर सैनिटाइजेशन और हाइजीन कार्यक्रमों के द्वारा एक सर्वोत्तम उदाहरण पेश किया है। अब जानते हैं कि इस परिवर्तन में उड़ीसा की रणनीति किस प्रकार सहायक रही। उड़ीसा ने समेकित बाल विकास सेवा कार्यक्रम यानी इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज के तहत पूरक पोषण की खरीद को विकेंद्रीकृत करने का एक निर्णायक कदम उठाया है। इसने सभी लाभार्थियों तक आईसीडीएस के तहत सेवाओं की उचित पहुंच सुनिश्चित की है। ये एक दशक पहले की तुलना में आईसीडीएस के तहत सेवाओं के उपयोग में वृद्धि को स्पष्ट रूप से दर्शाता है। इसके साथ ही नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे तीन की तुलना में नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फोर में गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को प्राप्त होने वाले पूरक पोषण में भी उल्लेखनीय सुधार हुआ है। आइए अब जानते हैं कि इन सब प्रगति के बावजूद कुछ ऐसे मुद्दे भी हैं जिन पर ध्यान देने की आवश्यकता है।
हालांकि बाल और मातृ संकेतांकों में प्रगति के बावजूद उड़ीसा कुपोषण के उच्च स्तर से ग्रस्त है। जिलों में बड़े पैमाने पर स्टंटिंग में परिवर्तनशीलता दिखाई देती है, जहां एक ओर यह सुबर्णपुर में सैंतालीस दशमलव पाँच प्रतिशत के उच्च स्तर पर है, वहीं कटक में ये पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत के निचले स्तर पर बना हुआ है। राज्य के 30 में से 25 जिलों में वेस्टिंग यानी कद के अनुसार वजन कम होना, इसकी दर अधिक है। उड़ीसा में आदिवासी समुदायों के पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों में आधे बच्चे कम वजन के हैं और छियालीस प्रतिशत ठिगनापन से प्रभावित है। आदिवासियों के बीच शिशु मृत्यु दर में मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ राज्य के बाद उड़ीसा का इसमें चौथा स्थान है। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि आईसीडीएस कार्यक्रम के तहत दिए गए पूरक भोजन में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है। हालांकि आंकड़े बताते हैं कि बच्चों के बड़े होने पर इस तरह का भोजन कम कर दिया जाता है। बच्चों को समय पर पूरक आहार दिए जाने में भी गिरावट देखी गई है। साथ ही 10 प्रतिशत से कम बच्चों को न्यूनतम स्वीकार्य आहार यानी मिनिमम एक्सेप्टेबल डाइट मिलता है। इन कमियों का जिम्मेदार अशिक्षा के कारण पोषण के बारे में समझ और जागरूकता की कमी को ठहराया जा रहा है। अब जानते हैं कि उड़ीसा में अन्य चुनौतियां और इसके समाधान क्या हो सकते हैं। उड़ीसा के लिए एक अन्य चुनौती दूर दराज और विशेष रूप से कमजोर आदिवासी समूह तक पहुंच की है। यही कारण हो सकता है कि पोषण और स्वास्थ्य संकेतांकों पर आदिवासी महिलाएं और बच्चे राष्ट्रीय औसत से भी पीछे हैं। योजनाओं के कार्यान्वयन में सुधार करना और पोषण सेवाओं के अंतिम व्यक्ति तक वितरण को सुनिश्चित करना भी आवश्यक है। इस समस्या के समाधान के रूप में दूर दराज के आदिवासी इलाकों में खान पान के लिए मिनी आंगनवाड़ी केंद्र स्थापित करने में निहित है। अच्छे पोषण की आवश्यकता पर सामुदायिक अभियानों के माध्यम से भी जागरूकता बढ़ाने से लाभार्थियों द्वारा सेवाओं के उपयोग में सुधार करने में मदद मिलेगी। अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान ने अपने शोध में उड़ीसा में पोषण परिणामों में तेजी लाने के लिए अंतर विभागीय सहभागिता की बात की है। कुपोषण से निपटने में सक्षम होने के लिए स्वच्छता, महिलाओं की शिक्षा और गरीबी उन्मूलन की भी आवश्यकता है। साथ ही कम वजन वाले बच्चों की भी उचित तरीके से पहचान की जानी चाहिए ताकि निगरानी तंत्र में सुधार करके सर्विस डिलीवरी को मजबूत किया जा सके। इसके साथ ही राष्ट्रीय पोषण मिशन, अंतर मंत्रालय अभिसरण और रियल टाइम मॉनिटरिंग मैकेनिज्म के द्वारा प्रत्येक लाभार्थी पर नजर रखने और कुपोषण से निपटने में एक उल्लेखनीय भूमिका निभाता है। आइए अब देखते हैं आज का दूसरा लेख, the mother of non issues और maternity एंटाइटलमेंट्स। इस लेख के अंतर्गत हमने maternity लीव के बारे में चर्चा करी है, साथ ही मातृत्व लाभों के बारे में वर्तमान में देश में क्या स्थिति है इसके बारे में भी चर्चा की है। आइए जानते हैं इसका संदर्भ क्या है।
कल्पना कीजिए कि यदि महिलाएं नहीं पुरुष बच्चों को जन्म दे रहे हैं। काफी संभावना है कि अस्पतालों में मातृत्व वार्डों की अपेक्षा पितृत्व वार्डों में सबसे अच्छे उपकरण और डॉक्टर होंगे। साथ ही दुकानों की अलमारियां गर्भवती पुरुषों के लिए विशेष खाद्य पदार्थों से भरी होंगी। महिलाएं और बच्चे इनकी ज़रूरतों और इच्छाओं को पूरा करने में जुट जाएंगे। उनके जीवन को आसान बनाने के लिए नए व्यवसायों, उत्पादों और प्रौद्योगिकियों को विकसित किया जाएगा और गर्भवती पुरुषों के लिए मुफ्त बस पास और अलग कतारें भी होंगी। इसके अलावा प्रमुख सामाजिक कार्यक्रमों के माध्यम से पितृत्व लाभ यानी paternity benefits दिए जाएंगे। इसके विपरीत भारत में मातृत्व लाभ एक गंभीर मुद्दा नहीं बना है। केंद्र सरकार के साथ विपक्षी दल भी उनके कानूनी, वित्तीय और राजनीतिक पहलुओं के बारे में स्पष्ट नहीं है। बेशक मातृत्व लाभ अधिनियम के तहत औपचारिक क्षेत्र में कार्यरत महिलाओं की एक छोटी संख्या को मातृत्व लाभ के लिए कवर किया गया है, जो कि निश्चित रूप से प्रशंसनीय कदम है। हालांकि अधिकांश गर्भवती महिलाओं को उनके अपने हाल पर ही छोड़ दिया जाता है। आइए अब समझते हैं कि जच्चा बच्चा सर्वे क्या है। छात्र स्वयं सेवकों के द्वारा किए गए जच्चा बच्चा सर्वेक्षण यानी जे ए बी एस के दौरान उत्तर भारत के छह राज्यों छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश में हमें इस वास्तविकता की झलक मिली है। ज्ञान या क्रय शक्ति की कमी के कारण अधिकांश परिवार गर्भावस्था की विशेष जरूरतों को पूरा करने में असमर्थ थे, चाहे वह जरूरतें भोजन, आराम या स्वास्थ्य देखभाल से संबंधित हो। पिछले छह माह में बच्चे को जन्म देने वाली महिलाओं में केवल इकतीस प्रतिशत ने ही कहा है कि उन्होंने अपनी गर्भावस्था के दौरान सामान्य से अधिक पौष्टिक भोजन खाया है। मानक के अनुसार कम बॉडी मास इंडेक्स वाली महिलाओं के लिए तेरह किलोग्राम से अठारह किलोग्राम के वजन की तुलना में गर्भावस्था के दौरान उनका औसतन वजन सिर्फ सात किलोग्राम था। वहीं उत्तर प्रदेश में उनचालीस प्रतिशत महिलाओं को कोई जानकारी ही नहीं है कि उन्होंने गर्भावस्था के दौरान कितना वजन प्राप्त किया था और छत्तीस प्रतिशत महिलाएं तो अपनी गर्भावस्था के दौरान स्वास्थ्य जांच प्रक्रिया से ही नहीं गुजरी हैं। केवल हिमाचल प्रदेश ऐसा राज्य है जहां ग्रामीण महिलाएं गर्भावस्था की विशेष आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए अपेक्षाकृत अधिक शिक्षित और आत्मविश्वासी हैं। आइए अब जानते हैं कि मातृत्व लाभ को लेकर सरकार का रुख क्या है। मातृत्व लाभ इन कठिनाइयों को दूर करने और बच्चों को अच्छे स्वास्थ्य का अवसर देने में मदद कर सकता है। खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार तेरह के तहत सभी गर्भवती महिलाएं छह हजार रुपये प्रति बच्चे मातृत्व लाभ पाने की हकदार हैं, लेकिन सरकार की लगातार उपेक्षा के बाद इस दिशा में अंततः इकतीस दिसंबर दो हज़ार सोलह को प्रधानमंत्री ने जल्द ही गर्भवती महिलाओं को छह हजार रुपये का मातृत्व लाभ देने की बात कही।
इस घोषणा के तत्वाधान में 2017 में एक मातृत्व लाभ योजना, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना शुरू की गई। हालांकि इस योजना के प्रावधान नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट का उल्लंघन करते हैं, जैसे कि मातृत्व लाभ केवल पहले जीवित बच्चे पर और पाँच हजार रुपये तक ही सीमित है। 2017-18 के बजट में इसके लिए 2700 करोड़ रुपए के बजट का प्रावधान किया गया था, जबकि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट मानदंडों के अनुसार मातृत्व लाभों के पूर्ण क्रियान्वयन के लिए आवश्यक राशि 15,000 करोड़ रुपए की थी। वास्तविक व्यय मुश्किल से 2000 करोड़ रुपए का किया गया और 2018-19 के संशोधित बजट में इस आवंटित राशि को घटाकर 1200 करोड़ रुपए कर दिया गया। आइए अब जानते हैं कि सरकार द्वारा शुरू की गई नीतियों की वास्तविकता क्या है। कुछ समय पहले तक प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के प्रदर्शन के बारे में बहुत कम लोगों को जानकारी थी, लेकिन अब आरटीआई एक्ट के तहत महिला और बाल विकास मंत्रालय से प्राप्त आंकड़े और जेएबीएस सर्वेक्षण इसकी सूचना के लिए दो उपयोगी स्रोत उपलब्ध हैं। आरटीआई से प्राप्त जानकारी के अनुसार 1 अप्रैल 2018 और 31 जुलाई 2019 के बीच 80 लाख महिलाओं को कम से कम प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की एक किस्त मिली और 50 लाख महिलाओं को इसकी तीनों किस्तें प्राप्त हुई। 12 माह के आधार पर वित्त वर्ष 2018-19 में 60 लाख महिलाओं को आंशिक और 37.5 लाख महिलाओं को पूर्ण लाभ मिला है। यदि 134 करोड़ की अनुमानित जनसंख्या और 20.2 प्रति हजार की जन्म दर के आधार पर देखें तो भारत में जन्म लेने वाले बच्चों की संख्या लगभग 270 लाख है तथा इनमें से आधे से अधिक बच्चे ऐसे होंगे जो अपने माता-पिता की पहली संतान नहीं हैं। इन आंकड़ों से पता चलता है कि 2018-19 में सभी गर्भवती महिलाओं में से केवल 22% को ही इस योजना के तहत पैसा मिला और लगभग 14% को ही इसका पूरा लाभ मिल सका है। दूसरे शब्दों में कहें तो ये योजना अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सफल नहीं रही है। आइए अब देखते हैं कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की असफलता के कारण क्या क्या रहे। जच्चा बच्चा सर्वेक्षण बताता है कि इस योजना की असफलता तीन चरणों में निहित है। सबसे पहले इसका कवरेज और लाभ कम था, साथ ही इस योजना की सार्वजनिक मांग में भी कमी आई। यदि इस योजना के लाभ को और अधिक सार्वभौमिक किया जाता तो इस योजना के सफल होने की दर बढ़ सकती थी। इसके अलावा दूसरा कारण इसकी आवेदन प्रक्रिया का जटिल होना है। प्रत्येक किस्त के लिए एक लंबा फॉर्म भरने के अलावा महिलाओं को दस्तावेजों की एक श्रृंखला प्रस्तुत करनी होती है, जिसमें अपने मातृ शिशु सुरक्षा संरक्षण कार्ड के साथ पासबुक, आधार कार्ड और पति के आधार कार्ड शामिल होते हैं। इसके अलावा विभिन्न दस्तावेजों में विवरणों का मिलान करना और बैंक खाते को आधार से साथ जोड़ना आवश्यक होता है। अगर सरकार ने आवेदन प्रक्रिया को हतोत्साहित करने की कोशिश की होती तो ये योजना बेहतर परिणाम दे सकती थी। और अंतिम कारण है ऑनलाइन आवेदन और भुगतान प्रक्रिया में तकनीकी गड़बड़ी का होना।
जब कोई आवेदन अस्वीकार कर दिया जाता है या प्रश्नों के साथ वापस भेज दिया जाता है तो आवेदक को इसके बारे में जानकारी हो सकती है या नहीं भी। वस्तुतः शिकायत निवारण सुविधाएं यहाँ पर गैर मौजूद रही हैं। आधार संबंधी समस्याओं का विशेष उल्लेख किया जाना चाहिए क्योंकि इनमें से कुछ पहले देखी गई समस्याओं की पुनरावृत्ति है। उदाहरण के तौर पर किसी व्यक्ति के आधार कार्ड और बैंक खाते के बीच जानकारी के मेल ना होने के कारण भुगतान अस्वीकार कर दिया गया। इसके अलावा कुछ नई समस्याएं भी हैं, जैसे कि 20% से ज़्यादा महिलाओं का कहना है कि उन्हें कठिनाइयों का सामना केवल इसलिए भी करना पड़ा क्योंकि उनके आधार कार्ड का पता उनके मायके का था, ना कि उनके ससुराल का। इसके निवारण के लिए महिलाओं को पहली बार अपने आधार कार्ड को जमा करने के स्थान पर अपने पति के आधार कार्ड के इस्तेमाल की अनुमति देना उचित होगा। आइए अब देखते हैं कि वर्तमान सरकार को तमिलनाडु और उड़ीसा की योजनाओं से किस प्रकार सीख लेनी चाहिए। कुछ राज्य सरकारों ने अपनी स्वयं की प्रभावी मातृत्व लाभ योजनाओं को शुरू किया है। इसमें पहला उदाहरण है तमिलनाडु का, जो सामाजिक सुरक्षा के क्षेत्र में अग्रणी भूमिका निभा रहा है। यहाँ डॉक्टर मुथु लक्ष्मी रेड्डी मातृत्व लाभ योजना के तहत गर्भवती महिलाओं को पोषण किट के साथ पहले दो बच्चों के जन्म के लिए प्रति बच्चे अठारह हजार रुपए की वित्तीय सहायता दी जाती है। और दूसरा उदाहरण उड़ीसा की ममता योजना है, जिसमें दो बच्चों के जन्म को शामिल किया गया है। हालांकि इसमें केवल पाँच हजार रुपये प्रति बच्चे की व्यवस्था की गई है। जच्चा बच्चा सर्वेक्षण से पता चलता है ममता योजना काफी अच्छी तरह से काम कर रही है। पिछले छह महीनों में जिन महिलाओं ने बच्चों को जन्म दिया था उनमें से अट्ठासी प्रतिशत ममता लाभ के पात्र रहे और पचहत्तर प्रतिशत ने कम से कम दो किस्तों में से एक किस्त प्राप्त की थी। हालांकि लोकसभा चुनाव के दौरान इस साल के शुरू में ही इन मुद्दों पर ध्यान आकर्षित किया गया था, लेकिन वर्तमान में योजना अपने लक्ष्यों में सफल नहीं दिखाई दे रही है। राष्ट्रीय स्तर पर इन पहलों को विस्तारित और समेकित करने में बहुत कम समय लगेगा, इसलिए सरकार को इस ओर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। आइए देखते हैं आज के विषय से जुड़ा हुआ मुख्य परीक्षा प्रश्न क्या हो सकता है। भारत में मातृत्व मृत्यु दर को घटाने और महिला स्वास्थ्य पोषण को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न योजनाओं को बताइए। साथ ही इस संदर्भ में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना की सफलता का मूल्यांकन कीजिए। हम आपको बता दें कि आज के पहले हिंदू में प्रकाशित लेख का आप इस आंसर राइटिंग में इस्तेमाल भी कर सकते हैं। हमें उम्मीद है आज का ये अंक आपकी विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में सहायक सिद्ध होगा। निर्माण IAS के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करने ना भूलें। धन्यवाद।